नमस्कार भैया और बहनी। और गाड़ी चलाने के लिए लगता है फ्यूल, इसीलिए आज हम पढ़ेंगे क्या होता है atom and molecule. जी हाँ साथियों, जैसा कि आप जानते हो class 9 के साइंस का तीसरा चैप्टर है atom and molecule. तो उसमें दो ठो इंपॉर्टेंट टॉपिक आते हैं, क्या होता है law of conservation of mass और क्या होता है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, जो कि एग्जाम के भी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज ये दोनों हम जानने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम समझते हैं क्या होता है atom and molecule. अगर आप atom और molecule जानोगे तभी इन दोनों लॉ को आप समझ सकते हो। तो समझते हैं क्या होता है पहले भैया atom, फिर जानेंगे क्या होता है molecule. तो देखिए, हम atom उसे कहते हैं, atom atom is the smallest particle of any element, यानी कि कोई भी एलिमेंट है, कोई भी वस्तु है, तो उसका सबसे छोटा जो भाग होता है ना, उसी को हम atom कहते हैं। अब जैसे कि मान लीजिए आप कोई नो पाथर ओथर ले लिए, पाथर या ढेला वाला ले लिए, जैसे आप कभी कभार लेटरिन वोटरिन करने जाते होगे खेतों में, तो आप देखेंगे एक आध ढेला लेके ऐसे कौन दूसरे का आदमी लेटरिन किया होगा उसी लेटरिन में मारते हो, तो वो जो ढेला होता है ना, तो उस ढेला पे अगर आप उस ढेला का सबसे छोटा भाग निकाल लो, उसी को हम कहते हैं atom. Atom हम उसे कहते हैं कि अब इसको भैया और डिवाइड नहीं किया जा सकता, यानी कि इतना छोटा पार्टिकल, उसी को हम atom कहते हैं। यानी कि आप देखोगे कभी ढेला वाला माटी उटी लोगे तो आपको छोटा छोटा भुरभुरा ऐसा लग जाता है, यानी कि उसका भी कई हजारवा भाग कर दो तब उसको हम atom कहते हैं। यानी कि ये जो atom होता है इसको आप नॉर्मली आंख से नहीं देख पाओगे, ये जो atom होता है किसी भी एलिमेंट का सबसे छोटा भाग होता है, समझ गए। जैसे कि मान लीजिए आपके घर के आरी बगल दीवार उवाल होगी, मतलब रूम में, और ये बोर्ड हो गया, कोई भी चीज़ ले लीजिए आप जिसमें देख रहे हो मेरी वीडियो, अ, फ़ोन में, उस फ़ोन का भी सबसे छोटा भाग जो होगा वो भी atom ही होगा। दुनिया में हर चीज़ जो है वो सब atom से बनी हुई है, और यही atom जो होता है ना, यही डिसाइड करता है कि जो एलिमेंट होगा उसका नेचर कैसा होगा, यानी कि वो किस तरीके से होगा। जैसे पानी है तो पानी क्या होता है, बहता है, अगर उसको ढरका दीजिए तो बह जाएगा, यानी कि उसके जो atom है उसमें कुछ ऐसी खासियत है जो कि पानी को बहने लायक बना देता है। ये जो दीवार है तो दीवार की जो ऐसे मतलब atom है उनमें कुछ खासियत है जो कि इतने स्ट्रांग रहते हैं, समझ गए। तो atom जैसा रहेगा वैसे वो एलिमेंट बिहेव करेगा। अब देखिए, जैसे कि आप देखोगे कोई ना कपड़ा वपड़ा, जैसे कि ये मान लीजिए एक ठो कपड़ा, ये तो चड्ढी है मेरी, मतलब ये छोड़िए, ठीक है, मान लीजिए ये कपड़ा हो गया, तो ये कपड़ा है, इस कपड़े का सबसे छोटा सा अगर भाग निकाल लूँ वो भी atom ही कहलाएगा। दुनिया में हर चीज़ छोटे छोटे atom से बनी हुई, जान के क्या होता है atom. अब देखिए, जब इसी atom को हम आपस में मिला देते हैं और कोनो दूसरा का चीज़ बन जाता है तो उसको हम molecule कहते हैं। Molecule क्या होता है? Molecule is smallest particle of compound. तो यहाँ पर अब compound क्या आ गया इसको समझते हैं।
तो अब बस केवल आप atom समझे रहिए, अब आप molecule समझ जाओगे उसके बाद। यहाँ आप compound समझो पहले क्या होता है। compound हम उसे कहते हैं, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर H2O है, H2O आप सुने होंगे पानी को कहते हैं। तो H2 का मतलब क्या होता है, H का मतलब होता है हाइड्रोजन और 2 का मतलब क्या है, यानी कि दो हाइड्रोजन। यहाँ पर O है खाली अकेला, यानी कि एक O यानी कि एक ऑक्सीजन, ठीक। तो O का मतलब ऑक्सीजन, H का मतलब हाइड्रोजन, यानी कि दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन। दो हाइड्रोजन जब मिलते हैं और एक ऑक्सीजन जब मिलता है आपस में, तो वही पानी बनाता है, यानी कि H2O बनाता है। H2O कुछ इस तरीके से दिखता है, देखेंगे एक तो मान लीजिए ऑक्सीजन, इसलिए मैंने यहाँ O लिख दिया है, और किनरवा किनरवा क्या रहता है, हाइड्रोजन रहता है। तो जब यही दोनों गैस मिलती है ना आपस में, तो ये क्या बना लेती हैं, तो यही बना लेती हैं पानी। अब देखिए यहाँ पर, अब यही क्या होता है, इसी को हम कहते हैं भैया molecule. तो यहाँ पर आप देखोगे तीन atom जुड़े हैं, एक, एक हाइड्रोजन का ये है, दूसरा हाइड्रोजन और तीसरा ऑक्सीजन। तो तीन atom मिले, दो हाइड्रोजन के एक ऑक्सीजन के, तो क्या बना लिया, पानी बना लिया। तो जब atom मिलके कोई चीज़ बनाता है उसी को हम कहते हैं molecule. तो ये एक पूरा क्या है, molecule है। अब बात करते हैं क्या होता है compound. तो आप देखिए यहाँ पर केवल एक पानी बना है, यानी कि एक पानी का, पानी का क्या बना है, molecule बना है। तो ऐसे पानी के कई molecule मिला लीजिए तो एक अजूरी हो जाएगा, यानी कि एक लोटा मान लीजिए भर जाएगा पानी, तो उसको हम पूरे क्या कहेंगे, उसको पूरे compound कहेंगे। समझ गए। तो atom को मिलाते हो तो बनता है ई मॉलिक्यूलवा, और जब मॉलिक्यूलवा को मिला दोगे तो मिल जाएगा compound. तो जो compound का सबसे छोटा भाग होता है उसको हम कहते हैं एली molecule, और यही जो molecule का सबसे छोटा भाग होगा उसको हम कहेंगे atom, क्योंकि atom से molecule बनता है, molecule से compound बनता है। समझ गए क्या होता है atom, molecule और compound. अब हम समझते हैं क्या होता है लॉ ऑफ केमिकल रिएक्शन। देखिए लॉ ऑफ केमिकल रिएक्शन इसलिए बनाया गया क्योंकि आप देखोगे यहाँ पर कि भैया देखो यहाँ पर दो हाइड्रोजन है, एक दो हाइड्रोजन एक ठो ऑक्सीजन। अब देखिए यहाँ पर आप देख रहे हो दो ठो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन आपस में जुड़े हैं तब पानी बना रहा है। तो आप सोचिए कि जो ऑक्सीजनवा है ऐसे थोड़ी ना कहेगा हे हाइड्रोजनो इधर आ इधर आ इधर आ, ये दोनों हाइड्रोजनो इधर आओ, तो ऐसे थोड़ी ना बुलाएगा, बुलाएगा दोनों हाइड्रोजन को, एक ऑक्सीजन बुलाएगा, फिर जाकर दोनों आपस कुल ईंधन मिल जाएंगे और उसके बाद पानी मिला लेंगे, पानी बना लेंगे। तो ऐसा थोड़ी ना होता है। तो ये किस तरीके से आपस में आकर मिलते हैं, किस तरीके से केमिकल रिएक्शन होता है, तो उसके बेस पर दो लॉ बनाए गए। एक लॉ होता है law of conservation of mass और दूसरा होता है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। अब इन दोनों के बारे में हम समझते हैं। तो देखिए law of conservation of mass किसे कहते हैं, तो mass can neither be create nor be destroy in chemical reaction, यानी कि कोई भी ऐसा केम-, कोई भी केमिकल रिएक्शन में हम तो ना मास को क्रिएट कर सकते हैं, यानी ना तो मास को क्रिएट कर सकते हैं ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो मास जो होता है कैन मतलब उसको ना तो क्रिएट किया जा सकता है ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। अब यहाँ पर मासे का लोग मतलब नहीं समझ रहे होंगे, मास का मतलब सोच, सोच रहे होंगे खाए वाला मांस, उसकी बात नहीं कर रहे।
मास का मतलब ये होता है, जैसे कि मान लीजिए कोनो ढेला वाला है तो उस ढेला में कितने पार्टिकल्स हैं, कितने molecules, कितने atom हैं, तो उसी atom को हम, उसके पार्टिकल्स को हम कहते हैं उसका मास है। समझ गए? तो जैसे कि मान लीजिए कहीं ढेला ले लीजिए, एक कपड़ा ले लीजिए, तो इस कपड़े में कितना पार्टिकल्स भरा हुआ है उस, उसी को हम उसका मास कहते हैं। यानी कि जो atom होता है इसको ना तो हम क्रिएट कर सकते हैं ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, इतना जान गए। तो यही लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ बताता है कि mass can neither be create nor be destroy in chemical reaction. अब जैसे कि इसका एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे एग्जांपल है जैसे H two plus O two क्या बनाता है, एच टू ओ यानी कि पानी बनाता है। तो आप देखो कि जितना भैया पार्टिकल्स, जितना चीज़ इधर रहेगा मटेरियल, उतना ही इधर भी रहेगा। समझ गए? तो यही है law of conservation of mass. अब बहुत से लोग सोचते होंगे कि भैया हम कभी-कभी कागज़ वगज लेते हैं, उसको हम जला देते हैं, और जलाने के बाद क्या होता है कि जो कागज़ रहता है वो तो ख़त्म हो जाता है, यानी कि उसके मास को हमने ख़त्म कर दिया, हल्का सा राख बचता है। पहले कागज़ इतना बड़ा था, अब खाली इतना राख बचा है, तो क्या हमने मास को ख़त्म कर दिया? तो ऐसा भा-, भैया ऐसा कोई चीज़ नहीं है। देखिए जब हम कागज़ को जलाते हैं तो उसमें से कुछ धुआं निकल जाता है, कुछ भैया राख बचा रहता है, कुछ हीट निकल जाता है। तो अगर जितना हीट निकला है, जितना धुआं निकला है और जितना राख है, तीनों को आपस में मिला फिर से मिला दोगे तो पूरा वो कागज़ बन जाएगा। हालांकि ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं लाई गई है, लेकिन ऐसा मानिए कि कभी भी हम मास को ना तो क्रिएट कर सकते हैं ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो law of conservation of mass ये बताता है। अब बात करते हैं क्या होता है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। तो लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन में भैया ये कहता है in a compound element are always present in a definite proportion by mass. तो इसका मतलब ये है कि जो compound होता है, compound में जो एलिमेंट होते हैं वो एक डेफिनेट प्रोपोर्शन में हमेशा रहते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? <laughs> तो इसका मतलब ये है कि जैसे कि हम पानी के एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो जो पानी होता है, पानी किससे बनता है? H two O, O, H two O से बनता है, ठीक। तो अगर हम एक एच टू ओ लेंगे तो उसको हम क्या कहेंगे? Molecule. और जब यही molecule को आपस में खूब ढेर कुल्ले मिला देंगे तो एक अजूरी पानी बन जाता है। तो वो एक अजूरी पानी को हम क्या कहेंगे? compound कहेंगे। या फिर आप एक गिलास पानी ले लीजिए, एक ठो लोटा पानी ले लीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो क्या है? compound है। तो ये जो compound होता है ना, compound में, compound अभी क्या है हमारे पास? वाटर है, पानी है। तो जो पानी है ना, पानी में जो एच टू ओ ओ है, यानी कि जो एच टू ओ की वैल्यू है वो हर जगह बराबर रहेगी, डेफिनेट प्रोपोर्शन में रहेगी। यानी जितना ऊपर देखोगे एच टू ओ है उतना ही नीचे भी रहेगा। समझ गए? चाहे आप अमेरिका का पानी ले लीजिए, चाहे आप लेटरिन का पानी ले लीजिए, चाहे आप गड्ढा का पानी ले लीजिए, चाहे आप बाथरूम का पानी ले लीजिए, चाहे आप नाली का पानी ले लीजिए, कहीं का भी पानी ले लीजिए, वो जो पानी रहेगा वो एच टू ओ से ही मिलकर बना रहेगा। यानी कि जो एच टू ओ है ये हमेशा डेफिनेट प्रोपोर्शनल में रहेगा। अब यहाँ पर हम पानी के माध्यम से समझते हैं, जैसे कि हमारे पास क्या है, एच टू ओ है, ठीक है, एच टू ओ।
तो यहाँ पर H, H का मतलब क्या है, हाइड्रोजन। अब जानते ही होंगे आप, H जो होता है वो एक ए एम यू के बराबर होता है। नहीं भी जानते होगे, इसको अगले वीडियो में हम जानेंगे क्या होता है ए एम यू। तो जो H होता है ना वो एक ए एम यू के बराबर होता है। तो यहाँ पर क्या है, दो हाइड्रोजन है, दो H हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भैया, टू ए एम यू, ठीक है। और आप देखोगे यहाँ जो ऑक्सीजन होता है ना भैया, ये जो ऑक्सीजन होता है ये सोलह ए एम यू के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं सोलह ए एम यू, ठीक। तो आप देखिए क्या हुआ, ऑक्सीजन भैया सोलह ए एम यू के बराबर रहता है, हाइड्रोजन एक ए एम यू के, लेकिन यहाँ पर हाइड्रोजन दो है तो यहाँ पर हम दो लिखेंगे। अब इसको हम क्या करेंगे, दोनों को आपस में डिवाइड कर देंगे। तो आप डिवाइड कर दीजिए, क्या आएगा, ऊपर आएगा वन, नीचे आएगा एट, ठीक है। तो इसका क्या रेशियो आया, इसका रेशियो आया वन रेशियो एट। तो आप दुनिया का कहीं का भी पानी ले लेंगे ना, उसका जो रेशियो रहेगा यानी कि उसका जो प्रोपोर्शनल रहेगा वो वन रेशियो एट ही आएगा, चाहे दुनिया कहीं का भी पानी ले लीजिए। इसी को हम क्या कहते हैं, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, यानी कि वो हमेशा इक्वल में ही डिस्ट्रीब्यूट रहेगा, उसके जो एलिमेंट रहेंगे उस compound के अंदर। समझ गए ना, इसी को हम लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन कहते हैं। तो आई होप आप समझे होंगे law of conservation of mass क्या होता है और लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन क्या होता है और क्या होता है atom, molecule और compound. तो इसमें कुछ उतना खास था नहीं। अब अगले, इस अगले video में इससे अगले वाले टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर होती है वीडियो एंड। वीडियो पसंद आई हो तो करिएगा अपने मौसा के पास सेंड, ताकि वो भी कुछ पढ़ लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।